हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे Rabridar kheer, वो भी बहुत कम समय में और टेस्टी इतना कि इसका स्वाद आप भूल नहीं पाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने ये गोविंद भोग चावल यूज किया है। इसका खीर बहुत अच्छा बनता है और इसको अच्छे से धो के, ये 200 ml चावल है, अच्छे से धो के इसको 10 मिनट के लिए भीगने के लिए रख देंगे। एक पतीली में 2 चम्मच पानी पहले डालेंगे और 2 लीटर दूध इसमें डाल देंगे। ये दूसरा लीटर है और 1 चम्मच डाल देंगे जिससे कि दूध ऊपर ना आए। और इसको बीच बीच में चलाते हुए रहना है जब तक उबाल ना आ जाए, जिससे कि ये पेंदे में लगे नहीं। और इसको दूसरी तरफ कर देते हैं, दूसरे गैस पे। और इस गैस पे एक कढ़ाई ले लेते हैं, कढ़ाई को गर्म होने देते हैं। ये चावल देखिए अच्छी तरह से भीग गया है और एकदम सॉफ्ट हो गया है, टूट रहा है अच्छे से। अब कढ़ाई जब गर्म हो जाए तो उसमें 1 चम्मच घी डाल देंगे और घी गर्म हो जाए तो उसमें थोड़े से 20 से 25 Kaju है उसको भून लेंगे 1 से 2 मिनट के लिए। जब इसका कलर हल्का चेंज हो जाएगा तो इसको निकाल देंगे। और उसी कढ़ाई में फिर ये चावल जो भीग रहा था उसको डाल देंगे और इसको 2 से 3 मिनट तक के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से चावल का कच्चापन निकल जाएगा और इस खीर में बहुत अच्छा सौंधापन स्वाद आएगा। और देखिए ये दूध में भी उबाल आ गया है। अब जब दूध उबलने लगे तो जो चावल मैंने फ्राई करके रखा था ना, वो चावल को इसमें डाल देंगे। अच्छी तरह से सारे चावल को इसमें डाल देंगे और चावल डालने के बाद अच्छे से दूध में इसको मिक्स कर देंगे, जिससे कि सारे दाने अलग अलग हो जाएं और अच्छे से उबाल आने लगेगा। और इसको ढक ढक के करीब 8 से 10 मिनट पका लेना है। और ये जब अच्छी तरह से पक जाए चेक कर लेंगे। देखिए देख लेते हैं। देखिए अच्छे से चावल दूध में पक गया है। देखिए आराम से मैश हो रहा है। जब अच्छी तरह से पक जाए तभी इसमें कुछ ऐड करेंगे। और इसमें 4 से 5 इलायची लिया है और इसको काट, ये ड्राई फ्रूट्स जो Kaju जो भून के रखे थे उसको ऐड कर देंगे। और इलायची को भी चीनी के साथ क्रश कर लेंगे, जिससे कि अच्छे से पाउडर फॉर्म में आ जाएगा। और ये देखिए दूध भी गाढ़ा होने लग गया है।
और रबड़ीदार बनाना है तो इसमें मावा तो डालना ही है, तो मैंने 100 ग्राम मावा ले लिया है। मावा को भी इसमें ऐड कर देंगे। मावा जब तक घुले जब तक इसको इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी भी मैंने 1.5 कप चीनी यूज किया है, यहाँ पे 1 कप डाल दिए हैं। इसको अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे, उसके बाद आधा कप और डाल देंगे। चीनी आप ज़्यादा कम भी कर सकते हैं, मीठा अपने हिसाब से रख सकते हैं, लेकिन ये परफेक्ट मीठा होता है। 2 लीटर दूध में आपका जितना चावल डाल रहे हैं उससे 1.5 गुना चीनी डाल दीजिए। और ये इलायची का पाउडर मैं डाल दी हूँ। और देखिए दूध कितना गाढ़ा होने लग गया है। और ये थोड़ा सा 2 चम्मच गर्म दूध ले लिए हैं। इसमें केसर को डाल के 1 से 2 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे कि अच्छे से घुल जाए ये। और इसमें इसको खीर को वैसे ही चलाते रहेंगे और जिससे कि चीनी अच्छे से घुल जाए। और ये केसर जो दूध में भिगा के रखे थे ना, उसको भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसको 2 मिनट के लिए फिर से ढक के पका लेंगे। और जब ये पक जाएगा तो इसको इस तरह से मैश करते हुए कर गाढ़ा, देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। ये ना ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा होगा। इसको 10 मिनट के लिए गैस बंद करके रहने देंगे। देखिए 10 मिनट के बाद जब ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है तब देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। अब इसको सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसको पिस्ते से पहले इसकी गार्निशिंग कर देंगे। देखिए कितना, और badam भी डाल दिया है मैंने थोड़े से, उसको भी badam को भी काट के डाल देंगे। देखिए कितना टेस्टी यम्मी लग रहा है खीर। अब अगर Rose petal है तो उससे भी इसको सजा सकते हैं कि मेरे पास Rose petal था, इससे इसको सजा दिए हैं। ये खीर बहुत टेस्टी लगता है। एक बार इस तरह से आप ज़रूर बनाइएगा और अपने दोस्तों को भी बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।